उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया है। वो नवासी साल के थे। वो लंबे समय से ब्लड प्रेशर की समस्या से जूझ रहे थे। इसके साथ ही उन्हें पेशाब करने में भी दिक्कत महसूस हो रही थी। कल्याण सिंह का जन्म 5 जनवरी 1932 को उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में हुआ था। अगर कल्याण सिंह के राजनीतिक सफ़र की बात करें तो वो दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। उन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री पद संभाला था। हालाँकि उसके अगले ही साल बाबरी मस्जिद विध्वंस के चलते उन्होंने इसकी नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए मुख्यमंत्री पद से त्याग पत्र दे दिया था। इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में वो अतरौली से विधायक निर्वाचित हुए। इन चुनावों में भाजपा सबसे बड़े दल के रूप में उभरा, लेकिन मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने गठबंधन सरकार बनाई। तब विधानसभा में कल्याण सिंह विपक्ष के नेता बने। इसके बाद कल्याण सिंह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे से नवंबर 1999 तक दोबारा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। हालाँकि इस बीच अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में बहुजन समाज पार्टी ने कल्याण सिंह सरकार से समर्थन वापस ले लिया था, लेकिन इसे कल्याण सिंह का राजनीतिक कौशल ही कहा जाएगा कि वो पहले से ही Congress विधायक नरेश अग्रवाल के संपर्क में थे। उन्होंने तुरंत नई पार्टी लोकतांत्रिक Congress का गठन किया और उसके 21 विधायकों का समर्थन अपनी सरकार को दिलाया। इसके बाद साल 1999 में कल्याण सिंह ने तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ विवाद होने पर भाजपा से नाता तोड़ दिया था और अलग से नई पार्टी बनाई थी। तब उन्होंने राम मंदिर मुद्दे को भी तिलांजलि दे दी थी। हालाँकि साल 2004 में वो दोबारा भाजपा से जुड़ गए थे। इसके बाद साल 2007 का विधानसभा चुनाव BJP ने उनके नेतृत्व में ही लड़ा। हालाँकि दो साल बाद ही उन्होंने मुलायम सिंह से हाथ मिलाया और समाजवादी पार्टी के समर्थन से 2009 में एटा से लोकसभा चुनाव जीता। कल्याण सिंह राजस्थान और हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल भी रहे।